Hey guys, Vinay this side. आज हम कवर करेंगे हमारी tense की एक्सरसाइज पार्ट वन। किसकी, किस बुक से मैं आपको करा रहा हूँ ये एक्सरसाइज होगी plinth to paramount Neetu Singh ma'am की जो बुक है वो मैं आपको कराने जा रहा हूँ, जिसमें मैं आपको tense की एक्सरसाइज बताऊंगा। देखो ये क्वेश्चंस आप देख सकते हो, इन्हीं को मैंने पीपीटी में ऐसे लिख दिया है, ठीक है, सेम क्वेश्चन है सारे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हर एक डिटेल्ड एनालिसिस दूंगा मैं आपको हर एक क्वेश्चन का। तो चलिए वीडियो देखते हैं। पहला है, I have not seen him since twenty years and so I can not say with certainty whether he is alive और डेड। कि भाई मैंने उसको बीस सालों से नहीं देखा है तो मैं ऐसा कह नहीं सकता श्योर होके, सर्टेनिटी से मैं कह नहीं सकता श्योर होके कि वो जिंदा है कि नहीं है, ठीक है, वेदर ही इज अलाइव और डेड। तो पहले देखो, जब आपको पता है प्रेजेंट परफेक्ट tense है ये, have, have के साथ जब भी वी थ्री आता है आपको मालूम है, subject plus have plus V three, subject plus have plus V three is your present perfect tense. And present perfect tense में टाइम को डिनोट करने के लिए आपके फॉर और सिंस लगते हैं। तो पहले बच्चों मैं आपको एक चीज बता दूं मेरे भाई कि फॉर आता है आपका पीरियड ऑफ टाइम के लिए, पीरियड ऑफ टाइम के लिए, और सिंस आता है आपका पॉइंट ऑफ टाइम के लिए, सिंस आता है आपका पॉइंट ऑफ टाइम के लिए। अब ये पीरियड ऑफ टाइम क्या है सर, ये तो हमने किताबों में पढ़ा है, आप हमें क्या बता रहे हो। देखो जैसे मैं आपको बोलूं डैश सिक्स मंथ्स, समझो मेरी बात को जो मैं कहना चाह रहा हूं, फिर आपको कभी दिक्कत नहीं आएगी फॉर और सिंस में। और जैसे मैं बोलूं डैश जनवरी, भाई डैश सिक्स मंथ्स डैश जनवरी, तो आप मुझे एक चीज बताइए कि जब मैं आपको बोल रहा हूं डैश सिक्स मंथ्स और डैश जनवरी, तो यहाँ पे आपको एग्जैक्ट पॉइंट ऑफ टाइम कौन सा पता है कि भाई कौन सा महीना, तो आपको पता है जनवरी। तो जब एग्जैक्ट पता हो कि इस महीने की बात हो रही है या एग्जैक्ट आपको कोई चीज पता है, एग्जैक्ट पॉइंट ऑफ टाइम पता है, तो आप लगाओगे सिंस। एंड जब आपको पीरियड ऑफ टाइम गिवन है कि भाई छह महीने, बट ये नहीं मालूम कौन सा महीना, ये मालूम है छह महीने, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई, कौन सा महीना ये नहीं मालूम कि कौन से छह महीनों की बात हो रही है, बस ये मालूम है छह महीने, तो आप लगाओगे फोर, फॉर आप लगाओगे, ठीक है। एक एग्जांपल और देख लेते हैं, जैसे मैंने बोला डैश टू पी एम और डैश टू आवर्स, तो आप सिंस कहां पे लगाओगे, जहां पे आपको एग्जैक्ट पता है कि भाई दो बजे की बात हो रही है, तो टू पी एम की बात हो रही है दो बजे की, तो आपने लगाया है सिंस। और जब आपको मालूम है पीरियड ऑफ आवर्स दे रखे हैं, पीरियड ऑफ टाइम गिवन है कि आपको एग्जैक्ट नहीं मालूम, एग्जैक्ट पॉइंट ऑफ टाइम नहीं मालूम, तो आप लगाओगे फॉर। क्लियर है बात। एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं, जैसे हमने बोला डैश नाइन ओ क्लॉक, डैश नाइन ओ क्लॉक, हमने बोला डैश एट आवर्स, तो भाई एग्जैक्ट टाइम जो है एग्जैक्ट नौ बजे नाइन ओ क्लॉक की बात हो रही है तो हम लगाएंगे सिंस, और कितने आठ घंटों की बात हो रही है पीरियड ऑफ टाइम है तो हम लगाएंगे फॉर। तो यहाँ पे मेरे भाई ये कह रहा है सिंस ट्वेंटी ईयर्स, कौन से ट्वेंटी ईयर्स वो नहीं मालूम, तो ये पीरियड ऑफ टाइम है, पीरियड ऑफ टाइम के लिए यहाँ पे आना चाहिए था फॉर, सिंस नहीं आना चाहिए, फॉर आना चाहिए। आगे बात समझ में आ रही है अच्छे से, तो चलो आगे देखते हैं हम।
नेक्स्ट है, when he did not find his cook in the kitchen he asked his wife where had he gone. जब भाई उसको अपना कुक, जो कुक उसको वहां पे खाना बनाता है उसे कुक कहते हैं किचन में, तो जब उसका कुक उसको किचन में नहीं मिला तो उसने अपनी वाइफ से पूछा कि वो कहाँ पर है, ठीक है। तो पहले मेरी बात समझो आप, जो यहाँ पे ये वेयर यूज हो रहा है, वेयर हैड ही गॉन, क्या ये यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है, क्या ये इंटेरोगेटिव फॉर्म में है? नहीं भाई, इंटेरोगेटिव फॉर्म में नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि कोई क्वेश्चन मार्क नहीं आ रहा। जैसे मैं बोलूं वेयर हैड ही गॉन, ऐसे होता क्वेश्चन मार्क और ऐसे सेंटेंस होता तो मुझे मालूम है हैड ही गॉन वो चला गया, वेयर हैड ही गॉन वो वह कहाँ गया है, वो पूछ रहा हूं मैं कि कहाँ गया था, ठीक है। तो मैं ऐसे पूछ रहा हूं, तो ये वेयर हैड ही गॉन ये मेरा इंटेरोगेटिव क्वेश्चन बन रहा है। तो मैंने इंटेरोगेटिव क्वेश्चन फॉर्म में आपका, जैसे कि नॉर्मल सेंटेंस में सब्जेक्ट के बाद वर्ब आता है, वैसे इंटेरोगेटिव फॉर्म में आपका वर्ब पहले आता है सब्जेक्ट से, हेल्पिंग वर्ब पहले आती है, इसलिए हैड पहले आ गया, ही सब्जेक्ट था, मेन वर्ब आपकी गॉन है जो कि गो का थर्ड फॉर्म है, गो वेंट गॉन, तो हैड आपका पहले आ गया, हेल्पिंग वर्ब पहले आती है इंटेरोगेटिव फॉर्म में। बट यहाँ तो ये कोई इंटेरोगेटिव फॉर्म है ही नहीं, यहाँ तो ये कोई इंटेरोगेटिव फॉर्म है ही नहीं, तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, यहाँ पे नॉर्मल आना चाहिए था ना, कोई क्वेश्चन मार्क है। अब आपको पता होना चाहिए ये यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन है, कंजंक्शन है, क्या, ये चीजें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। अगर मैं पूरा एक्सप्लेन करने लग गया तो बहुत टाइम लग जाएगा आपको। तो ये यहाँ पे क्वेश्चन नहीं था, तो क्वेश्चन नहीं है तो हेल्पिंग वर्ब तो सब्जेक्ट से पहले नहीं आएगा, पहले सब्जेक्ट आएगा फिर वर्ब आएगी। तो ये आपका कटा, क्या होना चाहिए यहाँ पे, हैड बाद में आएगा, पहले सब्जेक्ट आएगा ही, फिर आएगा हैड गॉन, तो वेयर ही हैड गॉन ये आपका सेंटेंस होगा, एक असर्टिव फॉर्म में रहेगा। नेक्स्ट आइए, although I playing cricket, although I am playing cricket for more than three years, I have not been able to score a century. भाई हालांकि मैं तीन साल से ज्यादा से लगातार खेल रहा हूं क्रिकेट, बट अभी तक मैंने कोई भी सेंचुरी नहीं मारी। तो भाई for more than three year, तीन ईयर्स से वो क्रिकेट खेल रहा है लगातार, तब से कोई चीज स्टार्ट हुई, कोई चीज स्टार्ट हुई और तब तक चल रही है। जैसे मैं बोलूं I have been teaching English since 2016, तो जब मैं तैयारी कर रहा था 2014-15 में, और मैं जब 2016 में मैंने एग्जाम दिया, तब से मैं पढ़ा रहा हूँ बच्चों को इंग्लिश, ठीक है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि 2016 से मैं इंग्लिश पढ़ा रहा हूँ, तो मैं क्या बोलूँगा, I have been teaching, have been teaching, present perfect continuous में रहेगा, ठीक है। वैसे वो हालांकि वो क्रिकेट खेल रहा है पिछले तीन सालों से लगातार क्रिकेट खेल रहा है, तो ये हमारा tense होना चाहिए था प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में। क्या होना चाहिए था, I have been playing cricket, I have been playing cricket, I have been playing cricket, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। I do not know where he, where could he have gone so early in the morning, कि भाई मुझे नहीं मालूम वो इतनी मॉर्निंग में कहाँ गया होगा, वो कहाँ जा सकता है, ठीक है।
अब आप ये समझो कि भाई फिर वही कह रहा है आई डू नॉट नो, फिर वेयर ही कुड, यार कोई क्वेश्चन थोड़ी ना है, ना कोई इंटेरोगेटिव मार्क है, ना कोई इंटेरोगेटिव क्वेश्चन बन रहा है, तो आपका पहले सब्जेक्ट आना चाहिए। तो यहाँ पे क्या आना चाहिए, पहले सब्जेक्ट, तो पहले यहाँ पे ही आएगा। Where he could have gone, पहले ही, फिर मोडाल, फिर आपका have plus V three. Where he could have gone, वो कहाँ पे गया होगा, कहाँ जा सकता है, ठीक है ना। Next, by the time we got our tickets and entered the cinema theatre, the show was already begun. By the time we will get our tickets and, ठीक है। अब आइए मैं आपको पहले फिफ्थ क्वेश्चन अच्छे से समझा देता हूँ। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसलिए ध्यान से रखना। मैं इसकी एक शॉर्ट बना के भी डाल दूंगा, ये कई बार एग्जाम में आता है, ये पास्ट ऑफ द पास्ट कहते हैं इसे, तो समझो। देखो दो सिनेरियो बनते हैं आपके। पहली चीज तो पूरा जो सेंटेंस है वो आपका पास्ट में, ठीक है, और दूसरा एक क्लॉज, मतलब एक जो सेंटेंस का पार्ट है वो दूसरे क्लॉज, दूसरे जो सेंटेंस का पार्ट है उस पर डिपेंडेंट हो, मतलब एक दूसरे पे चीजें डिपेंडेंट हो। पहली चीज ध्यान रखनी है आपको कि दोनों चीजें पास्ट में है, दूसरा दोनों चीजें एक दूसरे पे डिपेंडेंट है, ठीक है। तीसरी चीज आपको बस क्वेश्चन में ये देखना है मेरे भाई कि जो पहला एक्शन है, जो फर्स्ट एक्शन है, जो कि पहले हुआ है, पहले हुआ है तो वो पास्ट के भी पास्ट हुआ है। भाई दो पास्ट की चीजें हुई हैं तो दो पास्ट की चीज में जो चीज पहले हुई है उसे आप पास्ट ऑफ द पास्ट बोलोगे। तो फर्स्ट एक्शन जो होगा, जो चीज पहले हुई होगी उसे आप पास्ट ऑफ द पास्ट बोलोगे। तो पास्ट ऑफ द पास्ट के लिए हम यूज करते हैं पास्ट परफेक्ट। और जो चीज बाद में हुई होगी, सेकंड एक्शन होगा, उसको हम बोलेंगे, उसके लिए हम यूज करते हैं सिंपल पास्ट, ठीक है, उसको हम यूज करते हैं सिंपल पास्ट। आ रही बात समझ में? जैसे कि आप एक सेंटेंस देखो, पहले मैं आपको एक सेंटेंस बता देता हूं। जैसे मैंने बोला I met him after I completed my work. पहले तो आप ये सेंटेंस समझो मेरे भाई, ये भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है, बुकों में भी गिवन है, तो पहले मैं आपको ये एक्सप्लेन कर दूं, इस शॉर्ट वीडियो में मैं आपको यही समझा सकता हूं। देखो I met him after I completed my work, तो पहले मैंने देखा यार ये वाला सेंटेंस भी पास्ट में है, ये भी पास्ट में है, भाई ये क्लॉज, क्लॉज मतलब जिसमें सब्जेक्ट आ जाए वर्ब आ जाए, दैट इज कॉल्ड क्लॉज। तो ये क्लॉज भी पास्ट में, ये क्लॉज भी पास्ट में, सब्जेक्ट आ गया वर्ब आ गया। अब मैं क्या देख रहा हूँ, ये दोनों पास्ट में, तो पहले हमें चेक करना है कि दोनों पास्ट में क्लियर है, फिर हमें देखना है कि दोनों एक दूसरे पर डिपेंडेंट हो। तो आई मेट हिम, मैं उससे मिला after I completed my work, तो पहले मैं उससे मिला, पहले मैंने अपना काम कंप्लीट करा फिर मैं उससे मिला, पहले मैंने काम कंप्लीट किया फिर मैं उससे मिला, ये कहना चाह रहा है वो। तो हमें देखना है फर्स्ट एक्शन किस, फर्स्ट एक्शन क्या हुआ है, पहले वो मिला है, आई मेट हिम, मैं उससे मिला, after I completed my work, मतलब वो ये कहना चाह रहा है मेरे भाई, वो ये कहना चाह रहा है कि मैं उससे मिला मगर पहले मैंने अपना काम कंप्लीट करा, पहले मैंने अपना काम कंप्लीट करा फिर मैं उससे मिला, ठीक है। तो आप क्या करोगे यहाँ पर, आपको पता है कि पहले उसने काम कंप्लीट करा होगा। अब आप, मैं आपको और अच्छे से समझाता हूँ। देखो एक लड़का है और एक लड़की है, बेस्ट एग्जाम्पल। तो ये लड़का पहले घर का काम निपटाएगा फिर लड़की से मिलेगा, या पहले लड़की से मिलेगा फिर घर पे आके काम निपटाएगा। अगर ऐसे करेगा कि पहले मिलेगा फिर काम निपटाएगा तो बहुत गाली पड़ेगी। तो भाई पहले हर कोई अपना काम कंप्लीट करता है, होमवर्क होमवर्क घर का काम, उसके बाद फिर वो लोग बाहर जाते हैं, सही बात है। तो भाई पहले वो काम कंप्लीट करेगा, तो I met him after I completed my work, ठीक है। तो क्या होगा, आई कंप्लीटेड माई वर्क, ये हमारा फर्स्ट एक्शन है, तो ये फर्स्ट एक्शन होगा पास्ट परफेक्ट में, तो हो जाएगा I had completed my work. क्यों आएगा, had V three past perfect के लिए यूज होता है। और सेकंड एक्शन था ये, तो ये रहेगा आपका सिंपल पास्ट। क्लियर है बात। तो I met him after I completed my work, तो पहले वो मिला फिर उसने, पहले वो सॉरी पहले वो क्या किया, उसने अपना काम कंप्लीट करा फिर वो उससे मिला। तो I met him after I completed my work, कहने का मतलब ये after I finished my work, after I had finished my work, after I had completed my work, मतलब पहले मैंने अपना काम कंप्लीट करा, then after I met him, तब मैं उससे जाके मिला। तो अब ये आपको समझ में आ गया। अब इस सेंटेंस को पढ़ते हैं। By the time we got our tickets and enter the cinema theatre the show was already begun. कि भाई जब तक by the time we got our ticket, जब तक हम टिकट लेंगे और सिनेमा थिएटर में हम एंटर करेंगे, शो तो पहले चालू हो चुका होगा। तो पहले क्या होगा, पहले वो टिकट लेंगे एंटर करेंगे, या पहले शो चालू हो चुका होगा? तो मेरे भाई पहले शो चालू हो जाएगा, वो यही कहना चाह रहा है। तो जब पहला एक्शन ये होगा तो इसको हम रखेंगे पास्ट परफेक्ट में, तो उसमें क्या होगा, the show had already begun. और ये वाला सेंटेंस जो है कि बाद में हम, मतलब पहले तो ये बिगन हो जाएगा और हम लेट हो जाएंगे तो हम टिकट लेंगे फिर एंटर करेंगे, तो ये तो रहेगा सिंपल पास्ट में। तो सब्जेक्ट के साथ we to, फिर we to बिल्कुल सही है। एंड के साथ जो चीज इस टेंस में होगी वो भी इसी टेंस में रहनी चाहिए, तो बिल्कुल सही है, पैरेललिज्म तभी फॉलो होगा। तो ये आपके पांच क्वेश्चन हो गए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, नीचे टेलीग्राम का लिंक है वो ज्वाइन कर लो, तभी वहां पे आपको इसकी रिटर्न में पीडीएफ मिल जाएगी। ठीक है मेरे भाई, आ जाओ नेक्स्ट आते हैं हम। वैसे ही फ्यूचर में भी होती है, जब यही कंसेप्ट फ्यूचर में हो रहा हो तो जो पहले एक्शन हो जाएगा फर्स्ट एक्शन, उसके लिए आप यूज करोगे क्या, फ्यूचर परफेक्ट। और जो सेकंड एक्शन होगा, सेकंड एक्शन उसके लिए आप यूज करोगे क्या, उसके लिए आप यूज करोगे सिंपल present, present indefinite जिसे आप कह सकते हो, ठीक है। तो by the time we will get our tickets and enter the cinema theatre the show will have already begun, कि भाई शो, अ, चालू हो चुका होगा, ठीक है। तो पहले क्या चालू हो चुका होगा, सेम सेम सिनेरियो ये है, बस tense का मतलब मैं tense बदल के माध्यम से कहना चाह रहा हूं कि हमने tense बदल दिया तो शो पहले हो चुका होगा, तो फ्यूचर परफेक्ट में विल आता है, हैव आता है, we three आता है। फ्यूचर परफेक्ट में subject plus will plus have plus V three, तो बिल्कुल सही है। बट ये जो बाद में हुआ है सेकंड सेंटेंस जो है वो तो हमारा सिंपल प्रेजेंट में होना चाहिए, तो क्या होना चाहिए, सिंपल प्रेजेंट is subject और प्लस में we one, तो we get subject plus में we one plus में ऑब्जेक्ट, यही तो होता है। सब्जेक्ट सिंगुलर तो एस लग जाएगा, सब्जेक्ट प्लूरल तो एस नहीं लगेगा, ठीक है। तो we will हट जाएगा। आगे बस में नेक्स्ट आइए, Gori told me his name after he left. अब ये भी देखो, ये भी पास्ट में मेरे भाई, ये भी पास्ट में। तो पहले क्या हुआ है, पहले उसने नाम बता दिया, या जब वो चला गया तब उसने मुझे उसका नाम बताया, तो पहले वो चला गया, तो पहले ये एक्शन हुआ है, तो यहाँ पे हो जाएगा पास्ट परफेक्ट। अभी समझाया था सारा, तो क्या होगा, after he had left, after he had left. फिर उसने बताया तो सिंपल पास्ट में, क्लियर है। Next, we have been celebrating many festivals since centuries. भाई हम इतने सालों से जो है सेलिब्रेट कर रहे हैं बहुत सारे फेस्टिवल। तो भाई सेंचुरीज एक पीरियड ऑफ टाइम है, और पीरियड ऑफ टाइम के लिए आपका फॉर आता है। वैसे कहीं पे आपको मिल जाए डैश अ लॉन्ग टाइम, क्योंकि एग्जैक्ट नहीं मालूम, ये भी एक पीरियड ऑफ टाइम है, तो भी आप फॉर लगाओगे। क्लियर है बात। आइए, old age and infirmity had began to catch up with him. भाई हैड, हैड पास्ट परफेक्ट में हैड के साथ we three आता है, तो बिगिन, बिगेन और बिगन रहता है, B U B E G U N, तो यहाँ पे हो जाएगा बिगन, थर्ड फॉर्म आएगी B E G U N. Next है the passer by told us where was the marriage hall and even led us to it. ठीक है, तो उन्होंने हमसे पूछा कि उन्होंने हमें बताया कि मैरिज हॉल कहाँ पर है और हमें वहां तक का रास्ता भी दिखाया। तो वेयर पूछ नहीं रहे वो, ठीक है, ये इंटेरोगेटिव नहीं है जैसे मैं आपको करा रहा हूं, यहाँ पे एक नॉर्मल फॉर्म चाहिए, तो नॉर्मल फॉर्म के लिए तो पहले सब्जेक्ट आएगा फिर वर्ब होगी। तो पहले आपका क्या होना चाहिए, वेयर, सब्जेक्ट क्या है, वेयर द मैरिज हॉल, उसके बाद आपका आपकी वर्ब रहेगी where the marriage hall was, ये रहेगा। Next, I have pass the examination two years ago. तो जब भी आपको टाइम गिवन हो पास्ट में, पास्ट में जब भी टाइम गिवन हो, जैसे कि एगो, येस्टरडे, ये वर्ड ध्यान रख लीजिए जो मैं आपको बता रहा हूँ, yesterday, last week, last Saturday, last Sunday, last day, ऐसे वर्ड गिवन हो तो हमेशा याद रखो मेरे भाई, एक ट्रिक ही बता देता हूँ, ट्रिक या लॉजिक ही है ये, तो सिंपल पास्ट यूज होता है। जब भी आपको कोई एक्शन खत्म हुआ है और टाइम गिवन है, जहां पे आपका टाइम इंपॉर्टेंट है, the time of action is important, वहां पे आप यूज करोगे सिंपल पास्ट। तो क्या हो जाएगा सिंपल पास्ट के लिए subject and V two, I pass the examination two years ago. Next है since he joined this post he did not take any bribe. आ जाइए, सब बच्चों को मालूम है कि हम एक पेयरिंग रखते हैं कि जब हमें टाइम बताना हो कि पहले ये काम हुआ फिर ये हुआ, तो हम क्या करते हैं, सिंस के साथ हम रखते हैं सिंपल पास्ट को। मैं इसका लॉजिक भी दे सकता हूँ बट अभी हम सिर्फ सॉल्व कर रहे हैं, मैं आपको पढ़ा नहीं रहा। तो सिंस के साथ सिंपल पास्ट को, फिर आगे वाला क्लॉज रहेगा, आगे वाला सेंटेंस का जो पार्ट है वो रहेगा प्रेजेंट परफेक्ट में, ठीक है। तो हम क्या बोल सकते हैं, सिंस के साथ सिंपल पास्ट, सब्जेक्ट के साथ we to बिल्कुल सही है। Since he joined this post he did, ये जो पार्ट है कॉमा के बाद ये वाला पार्ट है प्रेजेंट परफेक्ट में होना चाहिए था, तो हम बोलेंगे ही हैज, हैज आया तो वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, तो ही हैज नॉट टेक का हो जाएगा टेकन एनी ब्राइब। क्लियर है मेरे भाई? आ जाइए। Perhaps you know that I have passed the examination in 1990। अब मेरी बात समझो, एक लॉजिक बता रहा हूं, अब लॉजिक समझा रहा हूं, समझो। देखो जैसे मैंने बोला science has given us many inventions, तो ये कौन सा tense है मेरे भाई? ये है present perfect, has V three, कि साइंस ने हमें बहुत सारे इन्वेंशंस दिए हैं। यही बोलना चाह रहे हैं हम कि साइंस ने वो काम किया है, तो भाई बिल्कुल सही है। यहां पर प्रेजेंट परफेक्ट में आपका एक्शन इंपॉर्टेंट होता है, टाइम इंपॉर्टेंट नहीं होता, इसलिए टाइम नहीं गिवन। कब दिया साइंस ने हमें इन्वेंशंस, कुछ टाइम की बात हो रही है, नहीं गिवन, ठीक है। तो हमारा प्रेजेंट परफेक्ट सही है। बट अगर यही सेंटेंस ऐसे होता, साइंस, ये मैं आपका बुक का ही बता रहा हूँ, कोई अपनी तरफ से चीजें नहीं बता रहा, बस मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, जिन बच्चों को समझ में ना आए उनको अच्छे से समझ में आ जाएगा, और जिनको आता है उनको और अच्छे से हो जाएगा। इन द नाइनटीन्थ सेंचुरी, अब मैं ये कहना चाह रहा हूं कि साइंस ने हमें बहुत सारे इन्वेंशंस दिए 19वीं सदी में, नाइनटीन सेंचुरी में। तो यहाँ पे मैं बोल रहा हूं कि साइंस ने हमें दिया, बट मैं टाइम ऐड कर रहा हूं। और जब भी the time of action is important हो, एक्शन नहीं, एक्शन का टाइम इंपॉर्टेंट है, तो वहां पे मैं सिंपल पास्ट यूज करता हूं, ध्यान रखना। इसलिए प्रेजेंट परफेक्ट हट जाएगा, सिंपल पास्ट के लिए सब्जेक्ट और we to होता है गेव, ये नोट कर लेना बात। जैसे ऊपर वाला सेंटेंस देखो, perhaps you know that I have pass the examination, अगर यहीं तक होता तो I have pass the examination, मैंने एग्जामिनेशन कर लिया, बिल्कुल सही था। तो आप वो कह रहा है perhaps you know that I have pass the examination in 1990, 1990 में किया, time of action is important, तो प्रेजेंट परफेक्ट नहीं मेरे भाई, सिंपल पास्ट, सब्जेक्ट सब्जेक्ट के साथ we to, we to ही रहेगा, पास्ट का पास्ट पास्ट होता है, clear. He has read four plays written by Shakespeare by the end of his vacation, कि भाई अपनी वेकेशन के एंड तक, उसकी वेकेशन के एंड तक वो शेक्सपियर के चार प्ले पढ़ चुका होगा। फ्यूचर में, फ्यूचर में ये मैं काम कर चुका हूँगा, वो वहां पे पहुंच चुका होगा, ये मैं बताता हूँ फ्यूचर परफेक्ट से। तो ये है प्रेजेंट परफेक्ट नहीं होगा, ये होगा ही विल हैव रेड, उसने वो उस टाइम तक पढ़ लिया होगा। Next, When they stole the money and where did they hide it. अरे ये क्या कह रहा है, when they stole the money and where did they hide it, question mark आ गया। अब ये क्वेश्चन पूछ रहा है मेरे से, क्वेश्चन पूछ रहा है तो पहले क्या होगा, पहले हेल्पिंग वर्ब आएगी, फिर सब्जेक्ट आएगा, फिर वर्ब आएगी। जैसे यहाँ पे हो रहा है देखो, वेयर आ रहा है इंटेरोगेटिव फॉर्म, फिर आपके हेल्पिंग वर्ब पहले आ रही है क्योंकि इंटेरोगेटिव बनाना है, हेल्पिंग वर्ब पहले, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब आ रही है। तो भाई यहाँ पे ऐसा क्यों गलत हो रहा है? वैसे भी एंड से कोई चीज जुड़ती है तो जो सेंस इधर आ रही है वही सेंस इधर रखना होता है, पैरेललिज्म फॉलो करना है आपने। तो व्हेन अगर आपको यहाँ पे भी क्वेश्चन बना रहा है, इधर तो इंटेरोगेटिव फॉर्म ये क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, जो कि क्वेश्चन मार्क यहाँ पे भी है, इसका मतलब ठीक है, ये नोन होता है कि क्वेश्चन मार्क यहाँ पे भी, आपको रिपीट करने की जरूरत नहीं है। तो आप क्या बोलोगे, व्हेन और इसका दे स्टोल, ये है सब्जेक्ट प्लस में V two, steal stole stolen. तो सिंपल पास्ट का हेल्पिंग वर्ब क्या होता है, छुपा हुआ डिड, व्हेन डिड दे, अब डिड यहाँ पे आ गया, सब्जेक्ट यहाँ पे आ गया, तो we one आता है ना यहाँ पे, तो क्योंकि आप पहले ही डू का डिड यहाँ पे कर चुके हो, तो when did they steal, when did they steal the money and where did they hide it. भाई कब उन्होंने चोरी करी और कब उन्होंने कहाँ पे छुपाया, पूछ रहा है, ठीक है। The teacher has took the responsibility, तो यार कोई भी बच्चा कर देगा, हैज के साथ we three आता है भाई, we to नहीं आता, टेकन आएगा। देखो ऐसे आसान भी आते हैं, आपका सारा Plinth to Paramount ही कवर करा रहा हूं पहले मैं, ठीक है। फॉर टाइम इमेमोरियल, एक पॉइंट ऑफ टाइम है टाइम इमेमोरियल, तो भाई फॉर नहीं आता, सिंस आता। टाइम, जो बच्चा मेरी वीडियो देख रहा है वो टाइम इमेमोरियल का मतलब मुझे कमेंट करके बताएं। और यहाँ पे आप देख सकते हो सेंटेंस आगे उसमें हो रहा है आपका प्रेजेंट परफेक्ट वगैरह में हो रहा है, आई हैव बीन यूज्ड। वैसे तो ये आपका क्या हो रहा है, आपका ये बन रहा है पैसिव वॉइस, तो ध्यान रखना। नेक्स्ट है the river, the river is in spate and it has overflown its banks. अब देखो भाई ओवरफ्लो, ये मैंने आपको वर्ब में भी बताया था, ओवरफ्लो की सेकेंड फॉर्म होती है ओवरफ्लोट और थर्ड फॉर्म भी होती है मेरे भाई ओवरफ्लोट। ओवरफ्लोन कुछ नहीं होता, तो ये गलत है, यहाँ पे आना चाहिए overflowed. Next, the little boy had been waiting for his turn since a long time. मैंने पहले बताया था अ लॉन्ग टाइम एक पीरियड होता है, बताया था ना, तो सिंस नहीं फॉर आएगा। नेक्स्ट है this TV serial is going on for three years. भाई तीन साल से टीवी सीरियल चल रहा है, जो काम चालू हुआ और अभी तक चल रहा है, प्रेजेंट में भी वो बना हुआ है, अभी तक चल रहा है, तो हम लगाते हैं present perfect continuous. This serial, एक टीवी सीरियल की बात हो रही है, सिंगुलर है तो हैज बीन गोइंग, चल रहा है तब से। Next, in the early years of renaissance, renaissance मतलब restart of something, restart of movement is called renaissance. Renaissance pronunciation करते हैं इसकी, renaissance Bharatanatyam hereditary dancers have their own set of accompanist who lived the with the dancers and traveled with them from place to place where they gave performance. आ जाओ भाई, बहुत आसान है ये तो। जब मैं सेंटेंस पढ़ रहा था, समझो कई बच्चों का मतलब भी समझ में नहीं आया, तो कोई दिक्कत नहीं, अब आप पकड़ो एक चीज, अरे ये देखो यार, हु लिव्ड, ये पास्ट में जा रहा है, आगे देखो एंड ट्रेवल्ड फिर पास्ट में जा रहा है, एंड से भी जुड़ रहा है, ये भी एंड से जुड़ रहा है, तो सेम होना चाहिए, ये भी we to, ये भी we to जा रहा है, फिर आगे एंड when they game फिर we to जा रहा है। तो भाई जब पास्ट में जा रहा है तो मैं इधर प्रेजेंट क्यों लगा रहा हूँ, हैव तो प्रेजेंट का है, इसका पास्ट मुझे लगाना चाहिए यहाँ पे हैड, सिंपल बात। आगे फंसना ही नहीं। अब आगे देखो, this is turn out to be one of our most successful projects and we have made quite he and we have made quite a large profit from it, कि भाई ये हमारे आ, क्या होगा सारे प्रोजेक्टरों में से बेस्ट है और हमने इसमें से बहुत बड़ा प्रॉफिट करा है, ठीक है ना। तो भाई we have made present perfect है यार, ये हैव प्लस में आ, आपका क्या आ रहा है वी थ्री आ रहा है, तो यार ये this is turned out, is am are के साथ I N G तो आता है एक्टिव वॉइस में, और इज एम आर के साथ वी थ्री आता है पैसिव में। पैसिव की तो बात मैं कर ही नहीं रहा, प्रेजेंट परफेक्ट में रखना, तो दिस हैज टर्नड, ये भी प्रेजेंट परफेक्ट में ना, तो ये भी रखो। पैसिव की बात कहाँ है, एक्टिव एक्टिव चल रहा है, has V three. Next, he is given me, he is given me, he is given me, उसने मुझे अपने आप को दे दिया। He is given me a lot of documents to read before the present. भाई इज के साथ वी थ्री तब आता था पैसिव वॉइस हो भाई, मैं बोलता book is, book is given, ऐसे मैं बोल सकता था, ठीक है ना। The book is given to me, तो बुक मुझे दी गई, ये वो बोल सकता था पैसिव में। मैं आपको सेंस से समझा रहा हूँ, देखो अभी पढ़ा नहीं रहा तो थोड़ा आपको तकलीफ हो सकती है, बट पहले आप चैप्टर पढ़ लो पूरा भाई, फिर मेरी वीडियो देख लो तो आपको बहुत हेल्पफुल होगी। पता नहीं वीडियो कहाँ तक पहुंचेगी, चलो देखते हैं। तो भाई ये मेरा नॉर्मल एक्टिव वॉइस होना चाहिए था, जब कोई काम कंप्लीट हुआ है तो मैं इसे रखूंगा प्रेजेंट परफेक्ट में has V three, he has given me a lot of documents to read before the presentation tomorrow, खत्म। Next, since the trip home was expensive I did not went home during the, भाई आई डिड नॉट, आपको अगर सिंपल पास्ट का नेगेटिव बना रहा तो आप डिड के साथ नॉट लगाओगे तो वी वन यूज करोगे ना, यहाँ पे भी पास्ट लगा दोगे, यहाँ पे भी गो का वेंट कर दोगे, नहीं भाई वी वन गो चाहिए, ये तो बच्चों वाला एरर था। As she is late for work yesterday आ गया मेरे भाई, येस्टरडे आ गया, पास्ट की बात हो रही है, यहाँ भी सेंटेंस पास्ट में है तो क्या करोगे, यहाँ भी पास्ट में। अब इसको मत देख लेना कि सर ये तो प्रेजेंट में लीव लिखा है, लीव का लेफ्ट होता है, मेरे भाई ये इन्फिनेटिव जा रहा है, टू के साथ वी वन, ये टू यहाँ पे भी नोन है क्योंकि एंड के साथ जुड़ रहा है तो टू लीव, ये इन्फिनेटिव है, टू के साथ वी वन भी आता है, वो छोड़ो। आप ये देखो येस्टरडे आ रहा है, सेंटेंस पास्ट में है तो यहाँ पे इज नहीं वॉज होना चाहिए। As she was late for work yesterday she decided, जब वो येस्टरडे लेट थी, काम पे लेट आई, तो शी डिसाइडेड टू, उन्होंने स्किप कर दिया अपना ब्रेकफास्ट और सीधा ऑफिस के लिए निकल गई। तो ये हमारे भाई 25 हो गए हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम जितने रिमेनिंग है वो करेंगे। वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक कर देना और आपको जल्दी से नीचे जाके टेलीग्राम का लिंक ज्वाइन कर लेना। कोई भी किसी को कोई बात करनी हो मेरे से वहां पे कर सकता है। आपको मेरा ऑफिशियल लिंक भी मिल जाएगा और जो मैंने एक ग्रुप बना रखा है बातें करने के लिए भी, बच्चों से एरर्स वेरर्स पूछने के लिए आपको डाउट हो तो उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप दोनों ज्वाइन कर लेना। ठीक है guys, thank you, have a nice day.